कि आज से इन तीनों बिजली कंपनियों की नॉर्मल बिलिंग शुरू हो जाएगी और मंडे से जो बिल लोगों के पास आएंगे वो बिना सबसिदी के बिल आएंगे तो जो दिली वालों को फ्री बिजली आदी बिजली की सबसिदी या लगलग कंस्यूमर्स को मिलती है वो समाप्त हो जाएगी देखिए ऐल जी साहाब को मुझे मिलने का समय दे नहीं रहे है तो मैं सब मीडिया चैनल्स के माध्यम से सोशल मीडिया के माध्यम से एज़ी साहब से हाथ जोड के निवेदन करना चाहती हूँ कि प्लीज ये बिजली सबसिडी की फाइल पास कर दीजी बिजली सबसिडी की फाइल वापस भेज दीजी कि दिल्ली के 46 लाख परिवारों को समस्या ना हो परिशानी ना हो नाईधनी दिल्ली में मुफ्त की बिजली अब नहीं मिलेगी जीहां नाईधनी दिल्ली में 200 यूनिट तक आपको free बिजली मिलती थी और 400 यूनिट तक 50% सबसिडी मिलती थी वो सबसिडी आज से बन्द हो जाएगी और इस बात का खुलासा खुल दिली की शिक्षा मंतरी आतिशी ने किया है उन्होंने बताया है कि दरसल दिली में बिजली पर मिलने वाली सब्सेडी अब बंद होने जा रही है विकास जो उनकी फाइल है जिस फाइल से वो सबसेडी रिलीज करते हैं विजली कमपनियों को दिल्ले के LG के पास पैंडिंग पड़ी है और वो उस फाइल को दबा कर बैठे हैं और फाइल क्लियर नहीं कर रहे हैं आमारवी पार्टी ने दिल्ले की जनता को बड़ा जट कर देते हुए बिजली पर दी जाने वाली सबसेडी बंद करने का एलान कर दिया है दिल्य की उड़जा मंतरी आतिशी ने इसकी जानकारी दी है और ये कहा है कि आप सबसेडी नहीं दी जाएगी विकास फाइल पैंडिंग है फ्री बिजली सबसेडी बंद करने का मुख्य कारणी ये है कि सरकार ने आने वाले वर्ष के लिए सबसेडी जारी रखने का ने ने लिया था लेकिन वो फाइल दिल्ली के एलजी साहब के पास है और तक फाइल वापस नहीं आती तक आम आनमी पार्टी सरकार सबसेडी वाले बिल जारी नहीं कर सकती आपका ये फैसला दिल्ली के जन्दा के लिए किसी बड़े जटके से कम नहीं है तोकि गरीब तपके के जो लोग हैं जनकी माली हालत काफे ज़दा खराब है वो पहले ही महंगाई की महार जेल रहे हैं और ऐसे में अगर बेली की सबसीडी भी नहीं मिलेगी ति ये उनके लिए काफे ज़दा मुश्किल हो जाएगा हलाकि इस आरोब के बाद दिल्ली के एल जी का कहना है कि ये जितने भी आरोब लगाए हैं निराधार हैं और जूटे हैं और उनके पास दरसल फाइल 11 अपरेल को भेजी गई और 13 अपरेल को चिठी लिखकर प्रेस कॉंफरेंस करकर उनके ओपर दो शारोपन किया गया ज़कि समय सीमा 15 अपरेल थी तो ऐसे में जहां एक तरफ बीजेपी है के अंदर में दूसरे तरफ आम आदमी पार्टी है दोनों एक दूसरे पर इलजाम लगा रहे हैं लेकिन इस महंगाई के दोर में अब आम आदमी की जेप पर कैची चलती है नज़र आएगी और सबस्तरी ना मिलने का नुक्सान ग झाल